नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज नेशन का डिजिटल प्लेटफॉर्म। क्या आपको पता है कि kajol इस वक्त एक काफी बड़े विवाद में फंस चुकी हैं? दरअसल उन्होंने कुछ दिन पहले एक चैनल को इंटरव्यू दिया था जिसमें उन्होंने कहा था कि देश में अनपढ़ और भविष्य की सोच ना रखने वाले नेता राज कर रहे हैं, जिस पर अब काफी बड़ा बवाल मचा हुआ है। इसकी सफाई देते हुए अब kajol ने एक और ट्वीट किया है, तो चलिए जानते हैं कि क्या है वो ट्वीट। इस ट्वीट में kajol ने लिखा है कि मैं केवल शिक्षा और उसके महत्व के बारे में बात कर रही थी, मेरा इरादा किसी राजनेता को नीचा दिखाना नहीं था। हमारे पास ऐसे महान नेता हैं जो देश को सही रास्ते पर ले जा रहे हैं। दरअसल kajol इन दिनों अपने आने वाले शो the trial के प्रमोशन में काफी ज्यादा व्यस्त हैं। इसके लिए वो लगातार मीडिया से बातचीत भी कर रही हैं। एक बातचीत में उनसे जब देश की स्थिति पर सवाल किया गया तो उन्होंने कहा था, हमारे आगे बढ़ने में शिक्षा एक बहुत अहम किरदार निभाती है। हमारे यहाँ तो ऐसे राजनेता हैं जिनका कोई शैक्षिक बैकग्राउंड नहीं है, ना ही इनके पास भविष्य के लिए कोई सोच है और ये लोग हम पर शासन कर रहे हैं। kajol के इस बयान के बाद सोशल मीडिया पर उनकी आलोचना शुरू हो गई। सोशल मीडिया पर लगातार kajol और उनकी पूरी फैमिली की पढ़ाई लिखाई पर कमेंट्स किए जा रहे हैं और सवाल उठाए जा रहे हैं। इसके बाद उन्होंने ट्वीट करते हुए साफ किया कि उनकी बात की कोई राजनेता पर्सनल ना ले। खैर, ये था पूरा मामला। आप भी इस पर अपने व्यूज कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर कीजिएगा और साथ ही बताइएगा कि यहाँ पर kajol गलत है या वो तमाम लोग गलत हैं जिन्होंने उनकी इस बात का गलत मतलब निकाला है। तो आज के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की छोटी और बड़ी तमाम खबरों की जानकारी के लिए जुड़े रहिए मेरे साथ, यानी कि अंशिका शर्मा के साथ, सिर्फ और सिर्फ न्यूज नेशन पर।